Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर थर्टी वन, ठीक है, जिसमें बेटा साइंस सब्जेक्ट की है, सिक्स्थ क्लास के बच्चों के लिए पाँच तारीख की है। ओके, इसमें हमारा जो चैप्टर चला हुआ है कंपोनेंट्स ऑफ फूड, उसकी रिवीजन कर रहे हैं बेटा हम, और उसमें आज हमारा जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा बैलेंस्ड डाइट, ठीक है। तो बैलेंस्ड डाइट क्या होता है हम ऑलरेडी पढ़ भी चुके हैं, फिर से हम रिवाइज करते हैं और फिर इससे रिलेटेड क्वेश्चन आंसर करेंगे। इस पूरे चैप्टर पर भी मैंने वीडियो बनाई हुई है बेटा, और इस पूरे चैप्टर की जो वर्कशीट आई थी उन पर भी मैंने वीडियो बनाई हुई है अलग से, तो आप उनको भी देख सकते हो, ठीक है। तो देखो, a diet which contain the proper quantities and proportion of the needed nutrients to maintain good health. तो बेटा वो सभी न्यूट्रिएंट्स एक प्रॉपर क्वांटिटी में और प्रॉपर प्रोपोर्शन में, सही अनुपात में और सही मात्रा में उपस्थित हो जिस आहार के अंदर, वो ठीक है, जिससे हमारे शरीर को जितने भी ज़रूरी न्यूट्रिएंट्स हैं वो सभी मिले और हमारे शरीर को स्वस्थ रख सके, वो कहलाती है balanced diet. It must have balanced amount of carbohydrate, fats, protein, vitamins, numeral, minerals and water in proper proportion. तो उसके अंदर बैलेंस डाइट के अंदर ये सभी जो भी हमारे न्यूट्रिएंट्स हैं वो एक प्रॉपर प्रोपोर्शन के अंदर होने ही चाहिए, ठीक है। तो हमें पता चला बेटा क्या है बैलेंस डाइट। अब choose the food items given below and make your plate of balance diet. तो आपको यहाँ पर एक प्लेट तैयार करनी है बैलेंस डाइट की, जिसमें आपको ये सभी चीज़ों का ध्यान रखना है। तो देखो, बनाना बेटा होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद बेटा दाल भी होनी चाहिए, प्रोटीन मिलता है इनसे। चाउमीन नहीं होनी चाहिए, स्पिनच होना चाहिए क्योंकि इससे हमें मिनरल्स मिलते हैं, ठीक है। उसके बाद बेटा मैगी नहीं होनी चाहिए, घी होना चाहिए क्योंकि इससे हमें क्या मिलता है, फैट मिलता है। ऊपर से देख लेना स्पेलिंग नहीं तो, ठीक है। चॉकलेट नहीं होनी चाहिए बेटा, चिप्स नहीं होने चाहिए, ऑरेंज, ऑरेंज होना चाहिए, ठीक है, उससे हमें विटामिन सी मिलता है। स्प्राउट होने चाहिए, ओके, इससे हमें क्या मिलते हैं, प्रोटीन मिलती है स्प्राउट सीड, सीड से। उसके बाद बर्गर नहीं होना चाहिए बेटा, जैगरी, जैगरी मतलब गुड़, ठीक है, तो जैगरी होना चाहिए। उसके बाद एग, जो खा सकता हो उसके लिए, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। फिश भी होना चाहिए, चपाती, सॉरी बेटा चपाती होनी चाहिए, डोसा नहीं होना चाहिए। फिर राइस, राइस होना चाहिए, मोमोज नहीं होना चाहिए। फिर शुगर केन होना चाहिए, पास्ता नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें बेटा हमारी जो बैलेंस डाइट है इससे रिलेटेड कोई भी चीज़ें किसी भी रूप में होनी ही चाहिए हमारे प्लेट के अंदर खाने की। ओके, अब हम करते हैं अपना नेक्स्ट। तो देखो बेटा नेक्स्ट क्या दिया हुआ है यहाँ पर, nutrients are the compounds in food that provide us energy. तो न्यूट्रिएंट्स बेटा क्या होते हैं, वो कंपाउंड्स होते हैं जैसे कार्बन, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन्स वगैरह, जो क्या करते हैं हमें एनर्जी देते हैं, facilitate repair and growth and help to carry out different life processes. और हमें क्या करते हैं, रिपेयरमेंट में, ग्रोथ में हेल्प करते हैं और डिफरेंट तरीके की लाइफ प्रोसेसेस को करने में भी हमारी हेल्प करते हैं। तो ये सभी उसके एग्जाम्पल्स हैं। अब आपसे पूछा गया do all people require same amount of nutrient, तो क्या सभी को सेम अमाउंट में चाहिए? तो बेटा ये देखो छोटा बच्चा जो होता है वो तो थोड़ा सा खाता है, बड़ा होता है वो ज़्यादा खाता है, फिर जो बड़े बुजुर्ग हो जाते हैं और वो थोड़ा खाने लगते हैं। तो हर एक के अपने डेली का जो रूटीन है उसी के अकॉर्डिंग क्या होता है, चेंज होता रहता है, ठीक है। तो आप क्या लिखोगे, नो एवरी, आप लिखोगे every people need different amount of nutrients, different amount of nutrient, different amount of nutrients according, according to their daily activity, ठीक है, ओके। उसके बाद बेटा हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, every people need different amount of nutrients, ठीक है। न्यूट्रिएंट की स्पेलिंग नहीं दिख रही है तो यहाँ से देख लेना बेटा, according to their daily life, daily activities. Okay, next बेटा क्वेश्चन क्या है हमारा, complete the following words to know more about nutrients. तो आपको कंप्लीट करना है वर्ड्स को न्यूट्रिएंट्स के, जो ये सभी क्या न्यूट्रिएंट्स है आपको इनको कंप्लीट करना है, कौन सा न्यूट्रिएंट कौन सा है। तो देखो ये क्या बेटा, V I T A M I N vitamin. Okay, मैं बड़ा करके दिखा देती हूँ, V I T A M I N vitamin. फिर फैट्स, उसके बाद बेटा कार्बोहाइड्रेट्स, कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। फिर ये बेटा क्या है आपका, कार्ब प्रोटीन, ठीक है, ये आपका क्या होगा, प्रोटीन हो गया। उसके बाद बेटा वन मिनट, वो सही था बेटा, प्रोटीन। उसके बाद ये आपका क्या, वाटर, ठीक है। तो ये आपके थे न्यूट्रिएंट्स। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये जो तीन क्वेश्चंस थे इससे रिलेटेड बैलेंस डाइट से समझ आ गए होंगे। फिर भी कोई डाउट हो तो बेटा कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। इस वीडियो में इतना ही। अपना नेक्स्ट टॉपिक जो हम अपने नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.